हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है आज के इस वीडियो में। तो आप सभी कोई कैसे हैं? आशा करते हैं आप लोग अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे और अपना ध्यान दे रहे होंगे। तो जैसा कि आप सबों को पता है रतन टाटा के बारे में, हाल ही में उसका निधन हो गया है और हमारा देश भारत ने बहुत ही अहम चीज़ को खोया है। आज के वीडियो में हम लोग रतन टाटा के बारे में, उसके जीवनी के बारे में हम लोग समझेंगे कि रतन टाटा किस प्रकार से हमारे देश के लिए एक बहुत ही अहम चीज़ थे जिस जिसने हमें हमने खोया है और रतन टाटा ने इन टाटा इंडस्ट्री को किस तरह से ऊंचाइयों पे पहुंचाया, उन सारी बातों को भी आप सभी को जानते हैं। और टाटा इंडस्ट्री ना सिर्फ भारत बल्कि पूरे विश्व में अपना छाप छोड़ चुका है और ये बहुत बड़ी कंपनी में से एक माना जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और जानते हैं रतन टाटा के बायोग्राफी के बारे में, उसके जीवन के बारे में। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे उनका जन्म और परिवार के बारे में और उनकी शिक्षा कहाँ हुई, इन सारी बातों को जानेंगे। जो रतन टाटा का जो जन्म है वो 28 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को मुंबई में हुआ था। उनके पिता का नाम नवल टाटा था। अगर माँ की बात करें तो उनकी माँ का नाम था सुनी कमिसारियट, ठीक है, उनकी माँ का नाम था। तो रतन टाटा जो थे वो 10 साल के थे तब उनके माता-पिता अलग हो गए थे, ठीक है। उनके मम्मी पापा जो थे, माता-पिता जो थे, वे अलग रहने लगे थे। इसके बाद उनकी परवरिश की बात जो है उसकी जो दादी है नवाज बाई टाटा ने की थी। रतन टाटा के जो परवरिश है, उनका बचपन का देखभाल है, उसकी दादी के द्वारा किया गया था। और रतन टाटा ने अपनी शुरुआती शिक्षा की बात करें तो मुंबई में ही कैंपियन स्कूल है, वहाँ से उन्होंने अपनी शुरुआती शिक्षा शुरू की थी। फिर ये कैंपियन स्कूल के बाद वे cathedral and John Connon school जो मुंबई में ही है, उसी के बाद बिशप कॉन कॉटन स्कूल शिमला में उन्होंने आगे की पढ़ाई की, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कॉर्नेल विश्वविद्यालय से आर्किटेक्चर की पढ़ाई की और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से एडवांस मैनेजमेंट की भी उन्होंने शिक्षा हासिल की थी। तो इस तरह से इस स्लाइड में हमने रतन टाटा के जन्म के बारे में जाना, उनके परिवार में कौन है, उनके पिता का नाम, माता का नाम और वे किस तरह से उसका पारिवारिक स्थिति कैसी भी, इनको बारे में हम लोग इस स्लाइड के माध्यम से जाने और शिक्षा दीक्षा के बारे में भी हमने जाना। तो चलिए अब हम लोग जानेंगे रतन टाटा जो थे वो टाटा समूह के अध्यक्ष किस तरह से बनते हैं, उनके अध्यक्ष बनने तक का सफ़र को भी हम लोग जानेंगे।
बात है आपका सन उन्नीस सौ इक्यानबे का, जिसमें जे आर डी टाटा के पद छोड़ने के बाद रतन टाटा को टाटा समूह का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। ठीक है, जे आर डी टाटा के बाद इसके बाद उसका जो कार्यकाल जो है वो टाटा समूह ने वैश्विक पहचान हासिल की। मतलब जब रतन टाटा इस टाटा समूह के, टाटा ग्रुप के अध्यक्ष बनते हैं, उसके बाद उसके आ, उन्होंने योगदान दिया टाटा समूह को और पूरे विश्व में एक अलग पहचान टाटा को इन्होंने ही दिलाया था। तो टाटा ने टाटा टी को टेटली, टाटा मोटर्स को जगुआर लैंड रोवर और टाटा स्टील को कोरस जैसी वैश्विक कंपनियों का अधिग्रहण करने में मदद की थी। मतलब रतन टाटा के ही द्वारा जो जगुआर जो है, जो बहुत बड़ी कंपनी है, लैंड रोवर है जो ऑटोमोबाइल से रिलेटेड है, टाटा स्टील का कोरस हो गया, वो बहुत बड़ी कंपनी में से एक है जिसको टाटा ने रतन टाटा के ही कार्यकाल के दौरान अधिग्रहण किया था। ठीक है, और उसी के नेतृत्व में टाटा समूह का जो राजस्व है वो 40 गुना और लाभ 50 गुना तक बढ़ गया था। ठीक है, इन्हीं की अगुवाई में। और रतन टाटा की सबसे बड़ी उपलब्धियों में से एक टाटा नैनो की संकल्पना है। ठीक है, आप सभी को जानते हैं टाटा नैनो के बारे बारे में, वो भारत की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की सबसे चीपेस्ट कार में से एक माना जाता है, जो आम भारतीयों के लिए किफ़ायती का कार का सपना रखने वालों को पूरा कराया था रतन टाटा ने, है ना। बहुत सारे हमारे भारतीय फैमिली है जो कार रखना चाहते थे, उस वक्त की बात है, पर इनकम नहीं होने के कारण, ज़्यादा कमाई नहीं होने के कारण वे कार का सपना को अधूरा रख देते थे। लेकिन रतन टाटा की द्वारा ही है जो नैनो को निकाला गया और भारतीय भारतीय जो परिवार है उनको खरीदने में जो उनका कार का सपना है वो पूरा कर पाए। चलिए अब हम लोग देखेंगे सेवानिवृत्ति और उत्तराधिकारी के बारे में कि जब रतन टाटा किस प्रकार से रिटायर लेते हैं और उसकी जगह कौन लेते हैं वो चीज़ को। तो बात है आपका 28 दिसंबर 2012 का, जिसमें रतन टाटा 75 वर्ष के हो जाते हैं और टाटा सन्स के अध्यक्ष के पद से वे सेवानिवृत्ति ले लेते हैं, मतलब रिटायरमेंट ले लेते हैं। फिर उसके बाद जो उत्तराधिकारी जो बने वो साइरस मिस्त्री को बनाया गया, ठीक है। लेकिन 2016 में मिस्त्री को पद से हटा दिया गया। कारण क्या था वो हम लोग आगे किसी बात पे देखेंगे, ठीक है। सोलह में उसको हटा दिया गया। रतन टाटा को अंतरिम अध्यक्ष बनाया गया फिर से। 2017 में नटराजन चंद्रशेखर को टाटा सन्स का स्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। और जो ये नटराजन चंद्रशेखर जो हैं वो बहुत ही कम उम्र के हैं, ठीक है, वो बहुत ही कम है, मतलब कह सकते हैं यंगेस्ट आप कह सकते हैं इसको, बहुत ही छोटे हैं और उनको स्थायी अध्यक्ष के रूप में भी बनाया गया है। चलिए अब हम लोग देखेंगे परोपकारी कार्य, मतलब किस तरह से टाटा इंडस्ट्री जो था और रतन टाटा जो हैं वो किस प्रकार से सोशल वर्क से भी जुड़े हुए थे, इन सारी बातों को भी हम लोग देखेंगे। जो रतन टाटा जो हैं वो अपने परोपकारी कार्यों के लिए भी जाने जाते हैं और उन्हीं के द्वारा शिक्षा हो, चिकित्सा हो या ग्रामीण विकास की बात हो, हर एक क्षेत्र में उन्होंने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। टाटा ट्रस्ट नाम से और टाटा समूह की कई कंपनियों ने शिक्षा और अनुसंधान के लिए कार्नेल विश्वविद्यालय, हार्वर्ड बिजनेस विश्वविद्यालय, कार्नेगी मेलन विश्वविद्यालय जैसी प्रतिष्ठित संस्थाओं में बड़े-बड़े दान उन्होंने दिए थे और उन्होंने कई सामाजिक और वैज्ञानिक परियोजनाओं में भी निवेश किया था, जो समाज के विभिन्न तबकों के लिए सहायक सिद्ध भी हुआ था। और कई तरह के वे ट्रस्टी चलाते हैं और डोनेशन भरपूर खुल के वे देते हैं हमारे देश भारत में। शिक्षा के क्षेत्र में हो, मेडिकल क्षेत्र में हो, हर एक क्षेत्र में वे अपना अहम योगदान दिए करते थे। अब हम लोग जानेंगे उनके निधन के बारे में, किस तरह से उनका निधन हुआ। तो रतन टाटा जो है कुछ कई समय से बीमार चल रहे थे और बात है 9 अक्टूबर 2024 को उन्होंने मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली और उनके निधन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और प्रमुख हस्तियों ने शोक व्यक्त किया था। रतन टाटा का जीवन उद्योग, परोपकार और नेतृत्व का प्रेरणादायक उदाहरण हमेशा की तरह से बना हुआ था और बना रहेगा और उनका जो योगदान है भारतीय उद्योग और समाज के लिए हमेशा याद किया जाएगा। तो जब इनका निधन हो गया और अंतिम संस्कार संस्कार हो रहा था तो इस वक्त पे जितने भी हमारे देश के धर्म हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, फारसी, जैनिज़्म, माने हर एक धर्म गुरुओं के द्वारा ये अंतिम संस्कार का प्रेयर कराया गया, प्रार्थना कराया गया और उनको अंतिम विदाई दी गई थी। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने रतन टाटा के सफ़र के बारे में जाना, उनके जीवन के बारे में जाना कि किस तरह से रतन टाटा का जीवन था जो भारत के उद्योग को ऊंचाइयों पे ले गया, टाटा समूह को ऊंचाइयों पे ले गया। और ये रतन टाटा जो हैं पूरी दुनिया में भारत का नाम को ऊंचा किया था और सामाजिक कार्यों में वे हमेशा लगे हुए रहते थे और दुनिया की बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियों को भी उन्होंने अधिग्रहण भी किया था। तो बहुत बड़ी उपलब्धि थी इस देश के लिए और हमारे देश ने बहुत ही बड़ा रत्न को खोया है जो शायद ही समय लगेगा भरने के लिए। तो इस तरह से आज के वीडियो में हमने रतन टाटा के जीवनी के बारे में जाना। तो चलिए इसी के साथ आज के इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।